हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे आप GTT Order कैसे पुट कर सकते हैं, स्टार्टिंग से लेके एंड तक A to Z step by step आपको कैसे पुट करना है, कैसे आपको Limit Price सेट करना है, कैसे आपको टारगेट प्राइस सेट करना है, कैसे आपको स्टॉप लॉस प्राइस सेट करना है, आपको कंप्लीट इसी वीडियो में पता चल जाएगा। आप वीडियो को कंप्लीट देखना। अगर आपने चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट करा तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आप अपनी स्क्रीन पे जाएंगे एंजल वन, Angel Broking की स्क्रीन पे, तो आपके पास डिस्कवर का ऑप्शन आएगा। जब आप डिस्कवर पे क्लिक करेंगे तो आपके पास एक जीटीटी ऑप्शन आ जाएगा टूल्स के अंदर। जब आप जीटीटी पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके पास एक पेज ओपन होगा, how GTT works, ये मतलब काम कैसे करता है, कैसे आपको एक लिमिट मिलती है, कितने टाइम पीरियड का ये होता है। अगर आप स्क्रीन पे देखेंगे GTT feature available for one year, मतलब कि जिस दिन आप स्टार्टिंग करेंगे, आज आपने GTT Order पुट करा, उसके नेक्स्ट वन ईयर तक, एक साल तक वो वैलिड रहेगा। मतलब कि एक साल तक जब तक उसका प्राइस आपके प्राइस अकॉर्डिंग नहीं आता तो वो आप उसका जीटीटी आपका कंटिन्यू रहेगा। एक साल के बाद वो वहाँ से कैंसिल हो जाएगा, अगेन फिर आपको पुट करना पड़ेगा। <clears throat> एक साल की वैलिडिटी के अंदर वो आपका प्राइस आ जाए तो आपका एग्जीक्यूट हो जाएगा, नहीं तो आपका वो फिर कैंसिल हो जाएगा। सेकंड क्या है इसमें, when the condition for trigger price is met the order gets release to exchange, मतलब कि जब आपका Trigger Price, जो आप प्राइस सेट करेंगे वो अगर आपका एग्जीक्यूट हो जाता है तो एक्सचेंज को चला जाएगा, जिससे आपका वो एक ट्रेड बन जाएगा, ऑर्डर आ जाएगा। तीसरे नंबर पे क्या दिया हुआ यहाँ पे, इसमें आप मार्जिन और डिलीवरी दोनों प्रोडक्ट रख सकते हैं। इसको आप एनएससी के अंदर, एमसीएक्स के अंदर या फिर एनसीडीएक्स के अंदर आप GTT Order पुट कर सकते हैं। इसमें आप मार्जिन ट्रेडिंग में भी GTT Order लगा सकते हैं या फिर आप डिलीवरी ट्रेडिंग में, मार्जिन में आपको मार्जिन मिल जाएगा। अब हम क्रिएट GTT Order करते हैं। जब हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके पास एक पेज ओपन हो जाएगा। हम यहाँ पे क्लिक करते हैं, मैंने जीटीटी क्रिएट पे ओपन क्लिक करा तो आपके पास एक सर्च का ऑप्शन आएगा, कौन सा स्टॉक में आपने GTT Order पुट करना है। हम एग्जाम्पल के लिए टाटा पावर या टाटा मोटर्स कुछ भी ले लेते हैं। यहाँ पे आ गया आपके पास टाटा मोटर्स, मैंने क्लिक करा टाटा मोटर्स के ऊपर तो आपके पास आपने किस एक्सचेंज में उसको बाय करना है, एनएससी, बीएसई, तो हम उसको एनएससी में बाय करते हैं। एनएससी में बाय करा तो आपके पास ये फिर पेज ओपन हो जाएगा। आपको मैं एक स्क्रीन पे दिखाता हूँ। आप हमारे टेलीग्राम चैनल जो Knowledge Book है उसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें आपको बेनिफिट ये मिलेंगे कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। इसमें आप मार्जिन ट्रेडिंग या फिर आपकी जो डिलीवरी ट्रेडिंग हो या फिर कोई भी आपकी इन्फॉर्मेशन हो वो हम पब्लिश करते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में। इसमें आपको GTT Order, stocks, trading, margin trading, एक आपको लीवरेज कितनी मिलती है, डिलीवरी में मार्जिन कितना मिलता है, इंट्राडे में मार्जिन फैसिलिटी, जो जो स्टॉक्स होते हैं उनमें अप डाउन होता रहता है, तो आपको वो एक इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं। आप इस टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं जिसका कोई चार्ज नहीं है। आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वैसे आप टेलीग्राम पे जाएंगे और इसको सर्च करेंगे तो आपके पास ये Knowledge Book का एक पेज ऐसे आएगा, तो आप इसको ज्वाइन कर लेना। Knowledge Book ये चैनल का नेम होगा और डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। वापस चलते हैं हम।
एंजल वन पे। <clears throat> तो यहाँ पे देखेंगे कि टाटा मोटर्स का भी प्राइस कितना four sixty five rupees N S C के अंदर। यहाँ पे आपको क्वांटिटी पुट करनी है, कितनी क्वांटिटी आप बाय करना चाहते हैं। एग्जाम्पल के हम वन क्वांटिटी यहाँ पे रहने देते हैं। उसके पास Trigger Price आएगा। Trigger Price में क्या डालना है, किस Trigger Price पे आप एक्सचेंज को सेंड करना चाहते हैं। मतलब अब इसका 465 आप चाहते हैं कि ये स्टॉक मुझे 430 या 420 जो भी आपका प्राइस है उसमें मिले, तो आप यहाँ पे 430 लगा देंगे। यहाँ साइड में आपको परसेंटेज शो होगा कि मतलब जो 430 रुपीज़ का प्राइस है वो अभी करंट प्राइस से seven point five four five four percent अभी डाउन है। मतलब कि इतने अगर ये स्टॉक इतना डाउन चला जाएगा तब जाके इसका फोर थर्टी रुपीज़ प्राइस आएगा। आप यहाँ पे परसेंटेज में भी मैनुअली सेट कर सकते हैं। अगर यहाँ पे आप टेन परसेंट डालेंगे तो आपको ये four one eight point five five कितना आप करेंगे फिफ्टीन परसेंट तो थ्री नाइन्टी फाइव। आपके अकॉर्डिंग कितना भी आप ये सेट कर सकते हैं। मैंने आठ परसेंट डाला तो four twenty seven point eight five. और लिमिट का मतलब क्या होता है, देखो आपने ट्रिगर ये डाला, अब लिमिट Limit Price भी आपको डालना पड़ेगा। इसका मतलब ये है कि आपने Trigger Price फोर ट्वेंटी सेवन डाला और आप Limit Price डाल देते हैं यहाँ पे फोर थर्टी, तो इसका मतलब ये हुआ कि जब स्टॉक 427.85 से लेके 430 के बीच में किसी भी प्राइस पे अगर किसी ने ऑर्डर लगाया होगा वो तो हमारा ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। अगर आप जितना यहाँ पे डिफरेंस देंगे उतना का गैप में आपका ऑर्डर लगेगा, जो भी मिलेगा आपको वहाँ से मिल जाएगा। मतलब ये चार सौ सत्ताईस रुपये से लेके फोर थर्टी के बीच में जिसने भी ऑर्डर लगाया हो फोर ट्वेंटी एट पे, फोर ट्वेंटी नाइन पे या फिर फोर थर्टी जो भी होगा वो आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। अगर यहाँ पे आप फोर ट्वेंटी एट कर देते हैं तो four twenty seven point eight five से फोर ट्वेंटी एट के बीच में आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट होगा, मतलब फोर ट्वेंटी नाइन नहीं जाएगा। ये डिपेंड करेगा आप कितना इस पर गैप देते हैं, जितना आप गैप देंगे उतने चांसेस ज़्यादा रहते हैं कि आपके ऑर्डर एग्जीक्यूट होने के। कई बार वो up gap up gap down movement होता है तो वो एक ऑर्डर उसके एक प्राइस को छोड़ देता है। उसके बाद नीचे ऑप्शन आपके डिलीवरी मार्जिन, डिलीवरी में लेंगे तो जितना का स्टॉक होगा उतना आपको फंड पे करना पड़ेगा। मार्जिन में लेंगे तो आपका इसमें मार्जिन फैसिलिटी मिल जाएगी। तो अब मैं यहाँ पे देखो, जब आप डिलीवरी सिलेक्ट है तो आपको पे कितना करना पड़ेगा फोर ट्वेंटी एट, क्योंकि हमने four twenty eight price set करा हुआ है। जब हम मार्जिन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको मार्जिन मिलेगा वन थर्टी थ्री रुपीज़ आपको पे करने पड़ेंगे। बट इसकी एक टाइम लिमिट भी होगी कि आपको नाइन, जब आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा तो आपको नाइन्टी डेज़ के बाद ये ऑर्डर सेल करना पड़ेगा। इसकी कुछ कंडीशन है, वो आपको आप मेरे टेलीग्राम चैनल पे भी मिल जाएंगे। आप यूट्यूब चैनल Knowledge Book पे जाएंगे तो आपको मार्जिन ट्रेडिंग से रिलेटेड बहुत सारी वीडियो मिलेंगी। आप डिलीवरी में इंट्राडे या फिर बी टी एस टी आप उनको चेक कर सकते हैं, अपनी नॉलेज गेन कर सकते हैं। यहाँ पे एग्री एक्सेप्ट ऑफ टर्म कंडीशन इनको क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद आप क्रिएट जीटीटी, जब मैं क्रिएट जीटीटी क्रिएटेड, अब मेरा GTT Order लग चुका है। जब ये प्राइस 428 पे आएगा या 429, 427 से लेकर 428 के बीच में, तो मेरा ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा मार्जिन के अंदर में। इस तरह आप GTT Order पुट कर सकते हैं। आपको कोई कन्फ्यूजन है आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। Thank you so much.